हाय फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ बैगन आलू मूली का सब्ज़ी, जो खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। तो इधर मैंने बैगन आलू मूली को अच्छे से काट लिया है बारीक टुकड़ों में और इसे अच्छे से मैंने धो लिया है। अगर आपको बैगन के साथ मूली नहीं पसंद है तो आप इसे हटा भी सकते हैं। तो इधर मैंने कुकर गर्म होने के लिए रख दिया है और मैंने यहाँ दो चम्मच सरसों का तेल डाला है। एक चम्मच मैंने यहाँ पचफोरन डाला है। अदरक लहसुन मैंने यहाँ दरदरा कूट लिया है। थोड़ा थोड़ा करके मैं सब्ज़ी को डाल देती हूँ और इसे अच्छे से मैं मिला लेती हूँ। इसे पाँच मिनट तक आप इसी तरह मिलाते रहे ताकि सब्ज़ी हो जो अच्छे से भुंजा जाए। तो यहाँ हमारा सब्ज़ी है जो अच्छे से भुंजा गया है। तो एक चम्मच मैंने यहाँ हल्दी डाला है। आधा चम्मच मैंने यहाँ गोलकी जीरा का पाउडर डाला है। एक चम्मच मैंने यहाँ लाल मिर्च का पाउडर डाला है। एक चम्मच मैंने यहाँ धनिया डाला है और सबको मैं अच्छे से मिला लेती हूँ। दो तीन मिनट तक इसी तरह मैं मिलाते रहूँगी ताकि मसाला है जो अच्छे से भुंजा जाए। तो यहाँ मसाला हमारा अच्छे से भुंजा गया है तो मैंने यहाँ स्वाद अनुसार नमक डाला है और इसे भी अच्छे से मिला लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास से भी थोड़ा कम पानी मैंने लिया है और इसे मैंने डाल दिया है और अच्छे से मैं मिला लेती हूँ। जब भी अगर आप कुकर में सब्ज़ी बनाते हैं तो हमें पानी का ज़रूरत बहुत कम होता है। तो यहाँ पर मैंने बारीक कटा हुआ टमाटर डाला है और अच्छे से मैंने मिला लिया है। अब मैं कुकर का ढक्कन लगा देती हूँ। एक सीटी आने के बाद मैं गैस को बंद कर दूँगी। तो यहाँ पर सीटी आ गई है, गैस को मैंने बंद कर दिया है। कुकर है जो ठंडा हो गया है, तब मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। तो सब्ज़ी हमारा पक गया है। तो बारीक कटा हुआ मैंने यहाँ धनिया पत्ता डाला है। अगर आपने कुकर का सब्ज़ी नहीं खाया है तो एक बार आप मेरे तरीके से ज़रूर बनाएँ, आपको बहुत पसंद आएगा। यह आप रोटी पराठा पूरी किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो अगर आपको मेरे वीडियो पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। Thank you.